हेलो एंड नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल गुरुजी 247 ऑनलाइन कलासेस में दोस्तो आज का यह वीडियो कक्छा 10 NCRT गनित वास्तविक संख्या का पार्ट 4 वीडियो होगा जिसमें की हम लोग उदाहरा नमबर 5, 6, 7, 8 और प्रश्न संख्या एक से 7 तक एक सरसाइच 1.2 का प्रश्न संख्या एक से 7 तक को कभर करेंगे ठीक है तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तो इस वीडियो में सबसे पहले हम लोग देख लेंगे की परमे 1.2 जो है एक सरसाइच 1.2 शुरू करने से पहले प्रमे संख्या 1.2 जिसमें की अंक गनित की अधार भूथ परमे का डिपनेशन देखेंगे और अंक गनित की अधार भूथ परमे क्या होता इस के बारे में समझेंगे ठीक है इससे पहले दोस्तों अगर आप को कहना चाहूंगा अगर जदी आप वीडियो पार्ट वन पार्ट टू पार्ट थी नहीं देखे हैं तो किर्पया करके आप चैनल के प्लेलिस्ट में जा करके पार्ट वन पार्ट टू पार्ट थी वीडियो देख लें तब जा करके आप ये सारा अच्छी तरह से समझ में आएगी ठीक है और वीडियो शुरू करने पहले एक बात और कहाना चाहूंगा कि आप अगर जदी इस चैनल पर नए आये हैं तो किर्प्या करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें चुकि दोस्तों वीडिय को इसमें क्या कहा गया है कि परतिये भाज सेंख्या को और हाज सेंख्या हो के एक गुनन्फल की रूप में ब्यक्त गुनन खंडित. ब्रेकें में गुनन खंडित. किया जा सकता है तथा यह गुननखंट और भाज गुननखंडों के आने वाले करम के बिना ओदूतिया होता है चलिए अब इसको समझते हैं कि यह क्या कह रहा है कह रहा है कि परतियक भाज संख्या को और भाज संख्याओं के एक गुनलफल के रूप में ब्यक्त किया जा सकता है ना कहने मतलब यह हुआ भाज संख्या जैसे मान चलिए कि पहला भाज संख्या क्या है कि चार ही ले ले लेते हैं ठीक है चार क्या है एक भाज संख्या है भाज और अभाज संख्या बता है न आपको अगर जिदि आपको नहीं पता है कि भ जबनावों को subscribe नटॉप में लीखा जा सकता है ना और यह गुनन खंड आने वाले करम के बिना औतीह होगा इसका कहाने मतलब यह हुआ इस दो को यह वाले 2 को आगे लिगते चाहिए यह बाले 2 को आगे लिख दे या पीछे लिख दे कोई परक नहीं पड़ेगा चलि एक और एक्जामपल लें दूसरा दूसरा इक्जामपल यह है कि जैसे मांट चलेगी 6 इसको अभाज घुनल फंफ में तो कहने मतलब कि इसकों में घुन थे होगा कि इसकों कि इन था होगा इसका आने वाले करम कि बिना क्या होता है कंगवा तक मैं १र से भी लिख देंगे तो उसका कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला है चलिए अब उदाहरान में चलते हैं इसका तो यूच चप्टर में हो जागा आपको उदाहरान से सुरू करते हैं तो उदाहरान नमबर पांच इससे पहले हम लोग 1,2,3,4 तक जो है उदाहरान नमबर पार् चार कीजिए जहां एक क्या है पराकरी संख्या है जाच कीजिए कि क्या एन का कोई ऐसा मान है जिसके लिए चार पर पावर एन सुन पर समाफ्थ होता है ठीक है ना तो चलिए तो इसका हल देख लेते हैं क्या है हल के से करेंगे तो सबसे पहले लिखेंगे यदि एन के किस इमान के लिए चार के पावर N सुन पर समाफ्थ हो तो वह पांस से विवाज हो और कोसन कह रहा है कि कोसन कह रहा है आपका पहले कोसन बढ़ियां समय लेते हैं कोसन कह रहा है कि चार के पावर एन पर विचार करना है और एन एक प्राक्रिस संख्या है जाज किजे कि एन का कोई ऐसा मान है जिसके लिए चार के पावर एसा रखेंगे कोई ऐसा होगा सवाल करने मत भी है कोई ऐसा पावर होगा जो की पावर रख देने पर चार जो है कहां पर समावत होगा वो सुन पर समावत होगा इसके लिए हल में यह देखा जाएगा यदि एन की किसी मान के लिए चार के पावर एंस सुन पर समावत होगी तो वह किसे विवाज होगा पांस यह निसी तुरुप से पांस से बहुत जैसे मान से लिए कोई संख्यां के लाइस्ट में गजिदी जी अगा ना इस तरह से कट जाएगा तभी समझेंगे कि इसके आंत में क्या होगा सुन हो जाएगा तो चलिए देख लेते हैं कि कटता है कि ने करता है तो सबसे पले यहाँ देखें कि अर्थात चार के पाउर एंका एक गुननखंड क्या हो गा पांच होगा लेकिन चार के और डोगा दो बार दिखा जाएगा और फैसंट और यृहां पर क्या वर यंकि यहां उड़ यसके बार छली है तो फ़िंग सकते हैं को यह चूंकि लूंगेया है वंग मतानुद हो जाता है तो यहां पर आजयरा है कि इसक़ बेभी पांस नहीं आ adows गुनान्खंड करने पर सिर्फ दो दो ही आ रहा है लिदा क्या होगा यह होगा यह जो होगा जेखे चार के पावन एन एक अभावाज गुनानêsखंड में केबल आभावाज सिंख्याüne दो ही आ सकती है अता एन एक ऐसा कोई मान नहीं है, जिसके लिए चार के पावर एन, अंक जीरो पर समाफ्थ हो सकता, है न, कोई ऐसा मान नहीं है, है न, तो चलिए, यह हुआ आपका चेप्टर, यह सवाल का सुलुशन था, इस सवाल का, कि उधारा नुमर्श देखिए उधार नमर्श space में कह रहा है कि संख्याऊं नुमर्श्ञ देखिए उधार नमर्श नंऊ कह रहाए कि संख्याऊं चो और 20 के अवहाज गुतनर कंड dCT से हैस्च एप और एल से mi ग्याद कीुदि एस है और एल से मे बारे में आपको तुम आलो होगा सभक्य होता है एस फोटा है हमानन क्रते हैं रिंस संख्या में जि़नान चर्थ घृ進 वह एगावाराव रहे करना होगा तो दो से दिये तो यहां पर दस आया उसके और फिर दो से देंगा तो यहां पर पांच आएगा ठीक है तो मतलब यह हुआ लिए चो कीर यहां कि सकते हैं दोगुना थीन दोगना पांच के लिए लिक सकते हैं तुम इसलिए अब два नहीं कि यह जो औरन संख्या में कोमें कि यह रहा है यह रहा है दोसावान है इंड़्षइब दोनों में मिले रहा है तो स्क्राइव कि इतनAH हो गया है उसको लिख देंगे डोनों कहले मतलव जो यह दोनों को छोड़ कर बांकि जो सेस बचा हुआ उसको भी क्या करेंगे गुणा में लिख देंगे तो बांकि सेस क्या बचा तीन बचा तो यहां पर क्या कि तीन लिख दिए उसके बाद दो बचा इसमें तो इसमें भी क्या कि दो लिख दिए फिर पांच बचा यहां पर तो यहां पर क्या कि यह पांच तो जब सभी को गुणा करेंगे, यहां से वहां तक सभी को गुणा करेंगे, तो क्या हो जागा, आंसर हो जागा 60, मतलब अर्थात यह हो जाएगा, कि आपका SCF आया 2 और LCM आया 60, यानि कि छो और 20 का SCF कितना आया, 2 और LCM आया 60, चलिए, next question देख लेते हैं, next question में है, कि अ 90 और LCM का 244 का, आवास गुणानखन कर लेंगा, तो 96 को यहां पर कुणानखन क यह दिखे, यह दिखिए, यह दिख forgiveness को ऑवास गूणांखन कर लित क्या हो गया, Jeżeli, तो यहां पर 2 सや तो 24 आया, 12 स दिखे तो 12 तो 16, और सो का अधा फिर हो गया, यहां पर 23 ठीख और उसकेवाद चार सर चार को फिर क्या अवाज गुंकन करेंगे तो यह होगा दो से देंगे तो 2 फिर 2 से देंगए तो एक отвz 111 फिर 9-1 इस रूप में लिख सकते हैं ठेज़न यह को सार को क्या किया कोमन आ रहा है तो मतलब कोमन कहने मतलब क्या किया मिल रहा है तो तो दो मिल रहा है यहां पर फिर यह पर देखने करें दो मिल रहे है रहा फिर हो गया बाकी और कुछ मिल यहीं उसमें एक शुद चैनक मिल रह तो यह तो ढो तो दो बचा तो तीन ठूदू यहां लिग दिए उसको बचा तीन बचा तो यहां तीन लिग दिए और इसमें इस वाले संख्या में क्या बचा एक सो एक लिखती है चलिए तो इसका सबसे पहले क्या कivamente आपको एक नियम बता हुए सबसे पहले सभी का बाज गुना धन खन तो निकालेंगे तो क्या अब तिस तरह से यह सभी को चो को निख देक्यां दोगनादिन करुप में बहत्तर को इस रूप में लिखा गया और 120 को इस रूप में लिख दिया तो इसमें से देखेंगे कोमन क्या चीज़ है सभी में क्या है यह तीनों में कौमन मिलना चाहिए वही चीज्च होगा दो मिल राइं अब देखिए इसमें उपर वाला में देखे च्छो में तो शिर्फ 3 है तो 3 इसमें भी होना होना किसे दोना तीन अर्थात कितना हो जागा इसमें दो बचा है यह तो दो धिन तो लहीं लिया है ना तो यह तीन सिर्फ बचा हुआ लिख लिए यह सभी को गुणा किया दू कितना आया 306 काहने मतलब यह हुआ कि चो Lego और 126 ऑर 120 का कितना आँ शे आए और सब्सक्राइब 303 सका refresh आप उसको चाहिए करना के बॉंधान के बियाक्त करना चाहिेक तो 1040 को क्या करना अभाज गुनानखन के गुनालफल के रूप में ब्यक्त करेंगे 140 को तो 140 को अभाज गुनानखन के गुनालफल के रूप में ब्यक्त करने के लिए सबसे पहले लो यह सभी का गुनानखन कर लेते हैं गुनानखन करेंगे तो 140 का पर कित से लेगा दो से लेगा इ यहां पर देखिये यानि कि यहां पावर काव ऑर होना च्छा़िये मिज़ने चाहिए दो के शुद्छ हो जाया पर यहांपर यहुदी के उन्ह Hamal C मार्म स्कते हैं तो चально कनछОिक और पांछ गुना-दीशत के लिखन न्हें 05 police तो आंसर हो यह होगा आपका नेक्स्ट कोशन देखें नेक्स्ट कोस्न 156 156 को लिखना है किसमें अवाज गुनोंखन के गुनलफ़र के रूप में 156 को जब अवाज गुनोंखन करेंगे तो दो से दी हां पर तो कितना आया 78 फिर दो से लेगा तो कितना होगा 49 हो जाएगा अप्पिर 49 जो है दूसर नहीं कटेगा तो आँ जदिस से देंगे तो टींगे त्युक्या हो गया थिक है अब छुली 156 को इस रूप में लिख लिए 222 के सिंथ हजाएगा तीन सिंगल 3 है और 13 भी तो सिंगल ठेरो योग यांसर ठीक है चलिए नेक्स्ट कुर्षन देखिए नेक्स्ट कुर्सन क्या है नेक्स एक 3825 यानि तीने जर आठ सब पचीश को अभाज गुनान खन के गुनल फल के रूप में ब्यक्त करना है इसमें भी क्या करेंगे सबसे पहले अभाज गुनान खन आप लोग करके देख लिएगा हम ऐसे सौट में बताते जा रहे हैं जल्दी जल्दी ताकि आपको समय कम लगे और वीडियो बनाने में ज्यादा देरी नहीं हो सके ठीक है तो तीन से देंगे तिया हो जागा बारा सब 75 उसके बाद फिर तीन से लेगा दोसे तो नहीं कटे सब्सक्राइब चार सो पाचीस फिर पासिए तो यह हो जागा 50 50 फिर पाचीस देंगे तो यह हो जागा 17 टीक है अब 38 25 क्या लिए सकते हैं यह सकते हैं तो यह हो जाएगा कि 5005 को आभाज गुनानखन के गुनानफर करना तो क्या करेंगा आप क्या होगा यह पांस लाइगा यह ना तो दूस्टलेगा नहीं तीन से पांस से देंगे तो क्या वज़ागा एक हजार एक आएगा उसके बाद दिखिए फिर पांस के बाद किसे लएगा यह साथ से लेगा पांस से उसके बाद लेगा साथ से लेगा तो यह वज़ा एक सो ततालिस एक सो ततालिस दिखिए उसके बाद 11 से कटेगा एक यारव से साथ को बाद सीधा 11 कर जाएगा जो की 13 बार में 11 कटेगा ठीक है अब इस तरह से इसको लिखा गया पांच गुना साथ गुना 11 13 यह अफ कांसर हो गया ठीक ह लेएं च्छोड यह तो आप आउस को चलिए प्रस्ण संख्यां दो ख औरहा कि निमलिखित पुर्णांक को करने मिलिखित यूगमों पुर्णांकों को यूगमों को से आप अश्यम ग्याद के यह और इसकी जाज कीजिए लेड़ीज़रा पहला ठीक है दो संख्यां के 26 को लिखे क्या दो गुना 13 और को लिख सकते हैं क्या साथ गुना 13 हमाद संख्यां इतार के रूप में तो दो बचा और यहांपर शाथ बचा है अब जांच कर लेते हैं जांच में कैसे जैंच करेंगा लिए पहली संख्या आपको दिया हुआ कितना दिया हुआ छबीश ऐसा कुरिसंस में यह चीज आपको प्रश्ण में दिया हुआ सबीस पाओ्ला संख्यां दूसरा संख्यां 91 Veron показ टेरो आहा और मैं 111 oxy तो आपको तौस भीट बनाने में भी आपको मदद करेगा और exercise के सवाल बनाने में भी मदद करेगा ठीक है इस सुत्र बहुत ही important सुत्र है इसी से जो है पहला संख्यय यहां पर दिया हुऊ है कि इना चब्यूस और तीज यहां टिर गाना करेंगे यह होगा कितना 26 26 यह जब इसको भी गुना करें तो दूनों तरफ बरावर आ गया ना तो दूनों तरफ जब बरावर हो जाए गया तो कहने मतलब क्या है मेरा एस्ट और एल्सम जो आया था वो सही है प्रूट हो गया ठीक है चलिए नेक्ट को सनम इसमें भी वही चीच कहा रहा है कि पांसफ़ दौस और बरावर का एस्ट ग्याद कीजिए उसके बाद जाच कीजिए है ना तो क्या करेंगे आवाज है तो कि दो मिल्दा है बाके और कुछ नहीं मिलदा है तो यह जागा दो हैसे अब मधिले अब लसेम क्या बता है कि एस्टेफ को पड़ी लिए था कि इनसे वितना दो जूंप की स्टी बचा है वह उसको भी लिख देंगे तो इसको लिखने के बाद जो आपको यह समयय व सब्सक्राइब करेंगे दोनों को गुना करेंगे दोनों को गुना करने के बाद क्या आया है सब्सक्राइब करेंगे दोनों तरफ बरावर हो गया तो सबसे पहले अवाज गुनानखन कर लेंगे यहां पर अवाज गुनानखन के दो से दिये तो दो सब्सक्राइब सब्सक्राइब यारेमाख और पर है घचार मेरेंगे सब्सक्राइब थोन आप 20 सब्सक्राइब करें दोनों में चोटा वाला पावर जो मिलेगा तो तूनों में देखे दो मिल रहा है और तीन मिल रहा है तो तीन दो गुना तीन हो जागा च्छो अब देखे यहां पर इसमें 336 में 4 को 2 है और 54 में कितना एक ही ठोड़ों है तो दोनों में मिलना चाहिए सेम सेम चीज तभी वही चीज होगा ऐस से अग तो सिर्फ 2 लिख सकते हैं और इसम में 3 लिख सकते हैं तो 6 हो गया उसके जर्फ़ क्या होगा लशीन सेम भड़ा बड़ा पावर ले सकते हैं जो सबसे बढ़ा अपावर होगा वह मत दो और 4 हो गया और 3 शाओ तीन 아ेंड 2 की पावर 4 झो सिर्फ 3 जो बाकी शीत बचा सथ कि बचा साथ ही नहुचा तो साथ ल करने के बाद इसका कितना यह जागा तीनेजर चोवीश यह जागा अब क्या करेंगे जांच लेंगे ठीक है जांच लेंगे कैसे कि पहली संख्या कितना है पहली संख्या तो पहली संख्या कितना है तो पहले संख्या है 336 और दुसरी संख्या है चोवण ठीक है और एल से अपाय कितना अच्छे और एल से मैं है आपका तीनेजर चोवीश ठीक है जब दुनों तरफ गुना किये यह जोगी आठारा जार 144 तो इधर भी आठारा जार 144 तो है ना दुनों तरफ बराबर आ गया देश का मतलब क्या है हम लों का जो आंसर निकला था वो बिल्कुल राइट था ठीक है चलिए अब नेक्ट प्रस्ट कर रहा है नेक्ट प्रस्ट में देख लिजे क्या कर रहा है अभाज गुनांखन बिधी द्वारा निम्नांकि 3 इसे तो कूए साथ आ है ना इस रोपे सब को लिख लिए उसके बाद चलिए मुशके बासके बात क्या होगा मतलब तीनों चीज में जो क्या होगा है यह होगया 3mes5 नहीं सब में मिल रहा है तो कि कुछ नहीं मिल रहा है इसके अलावा LCM क्या होगा LCM यह होगा कि जो तीनो में मैं barbecue कोमन है उसके बाद जो बच जाता वी क्या हो गोगा LCM के लिखा जाता तो LCM में असम क्या गया 3 आया तो 3 लिख दिया जो बांक contempt 6 लिखने के बाद यहां पर सबको गुणा की रूप में लिखने के बाद कितना गुणा करेंगे कितना आ जाएगा चारसौ बीस आ जागा ठीक है चारसौ बीस होके एश चारिए अब आगे दो नमर कोशन दिखी तो नमर का रहा है बलोगरा सत्रा तेस और उनुटिस का निकालना है में लोग को एल्सेम और स्चैप निकालना देखें यहां पर देखने वर एक चीज पता चलता है कि इस बता थे जो और एक को छोड़ करके बांकी किसी से नहीं कटे वो क्या होता है अवाज संख्या होता है यह तो खुदी अवाज संख्या का कोई गुनंखंडी नहीं होता है उसका एक हो जागा ठीक है और सब्सक्राइब कर देंगे जब गुना कर देंगे जब यह सभी को गुना करेंगे तो कितना हो जगा देखिए यहां पर 11349 जगा इसका अंसर ठीक है चलिए अब नेक्ट कुस्सन देखते हैं आठ नो और पचीश का एस्याप और लस्यम निकालना है तो आठ क्या करेंगा सब सब्सक्रान करेंगे लें हैं और कि यह सब भी हो गया उसके बाद देखिए है एक सर्फ यानि कि तीनों में गेघार कुछ भी कमवन नहीं मिल जब कुछ नहीं मिलेगा तो एक तो जाएगा कितना एक ख़ाएगा ठीक है न अब देख लिपक home-urenceże empower जब कुछ मिला ही नहीं तो सभी को क्या करेंगा गुणा करें सभी को लिख करके कुना आगए स्कूरे कंशंब और पॉप सच्वलर्ट करें पिछां में परिए प्रुशन परोइटने क्या के चलिक Cert सब्सक्राइब करें तो यहां पर शुत्र लगा देंगे पाली संख्या क्या है पाली संख्या कि सब्सक्राइब करें तो यहां सब्सक्राइब करने के लिए सबसे पाले सुत्र क्या होता है कि पाली संख्या गुना दूसरी संख्या बरावर होता है सब्सक्राइब करें तो यहां पर तो यहां पर जगात ही करना तो यहीं लिख दिए उसकी बात इसको क्या लिख सकते हैं बराबर के उस पार में जाने के बात ये 9 को क्या करेंगे उस पार भेजेंगे LCM आपको अपने जग़ा पर रहने देंगे यहां पर उल्टा पुल्टा कर दिये LCM को इधर उधर कर दिये इस पार और ये सबी संख्यां को उस पार भेज़े कि नो तोयरा 306 यह नो जो है गुणा में है तो नर जाकर करके किस में हो जागा बट्टे में है नमों गुणा मे था तो जागे बट्टे मों गया जब भारती 306 में नो से four कि ये चोट्राइक पर गया चोटीस बारे में कटेगा समय रहे पृष उसक को अ चले अब चले सेम देखें एक उधारन इसी तरह आप बनाए थे तुरह नमर का उधारन आपको बणा के दिये थे कि जाच कीजिए कि उसमें लिखा होगी था सबसे पहले कि यदि एन के किसी मान के लिए छे के पावर एन क्या होगा सुन पर समाफ्थ होगी तो वह किस से भीवाज होगा हमेशा पांस से निश्चित रूप से भीवाज होगा कोई सबस्क्राइब यहाद रखेगा ठीक है चली यह देख लिए अर्थात में हो जाएगा कि छे के पावर एन का एक गुनानखन क्या होगा पांच होगा ठीक है ना लेकिन यहां पर देखिए जब छो का अभाज गुनानखन करेंगे यहां पर तो यह दूर से देंगे तो तीन य अंतिन इसमें पांच कहीं नहीं आया है अगर पांच आ चाता तो यह संखिया बटशा के प Aur and क्या होता है तो एक डिया क्या होगास नहीं होगा ठीक है ना छहए गैसले लिखेंगे यहां हम देखते हैं कि 6 के पावर एन कि अभावा गुनानखंडो में केवल क्या रहा है क गeilsch Straightыл a सकता है तो अच्छ क्या होगा एन का कोई मान नहीं होगा जिसके लिए एक है पिणुको पर यहाँ सकनत होगा एन एसा कोई मान ही नहीं जो कि सब्वक्रेंगणी ठीन में रग दें वह जीरो पर जाके समाफ्थ होगा ठीक है चलिए नेट परस्षन कह रहा है कि ब्याख्या किजे की 7 गुणा 11 गुणा 13 जोड तेरो और 7 गुणा चो गुणा 5 गुणा 4 गुणा तीन गुणा 2 गुणा एक जोड 5 है ना जोड कितना है पांच भाज संख्य इसको प्रूवर्ड करना है कि भाज है क्या रहत के-सको भी है। जो दोनों में समां चीज़र उसको के बाहर कर लेंगे तो देर और बनुट है जब है। बचाक रहा जुका Lean coffee को नियुक्तम ट мест क्स्वाइब शचन ही जो पूरा करा अश्मषा संख्भा Tonight लिए यह जो है जो है पूरा कर पूरा संख्भार्ण किसे कलाए यह पैस Richmond से लिवाज क्निश्च्व्य में इसका तेरो संख्यां इसका 16 तेरह से भी वाज होगा ठीक है नब चलिए उसी तरह से आगे परस आगे का जो है यह साइग उना छे गुनध ना पांस उना चार गुना देन गुना दो handप फलास में पांच है तो यह सब को में इसमें देखिए बांच है दोनों पलस के बाद भी पलस के पहले भी है ना 5 क्या बाए गुनानखंट के रूप में के रूप में आ जाएगा थे झा तो ये भी संख्यां क्या होगा पांस से भाज होगा पांस से क्या होगा विभाज होगा जब संख्यां कट जाता तो क्या हो जाता है भाज संख्यां होता अर्थात इतना और ये क्या हो जागा ये के भाज संख्यां होगा चलिए साथ नमर प्रसमें दिखिए किसी खेल के मैदान क चारो और एक ब्रत्ताकार पत है कैसा पत है ब्रत्ताकार पत है इस मैदान के चक्कर लगाने में सोनिया को कितना 18 मिनट लगता है कितना 18 मिनट और जबकि रवी को 12 मिनट लगते हैं माल लेजे वे दोनों एक ही अस्थान पर और एक ही समय पर चलना परारम करके एक ही दिशा म एक ही एंसे यहां से शुरू करता है लेकिन क्या होँता कुछ यह denied says लोगता है और किसी के सकी करतें का रहा है तो इस क्राइब हमें स्थान पर मिलें अजुके सब्सक्राइब करने वाज करने निछों का और यहाँ पर इस replaced तो पॉननों ते नहीं नंट हो लंसी निकालना वताई निकल तो डो profund है यहां दोवर बावर है यह मिदुब थे यहां पर वेगो तो कितना हो जागा 9 जब दूनों जो मिलेंगे देहित में अर्थात वे दूनों जो है वे दोनों 36 मिन्ट के बाद जाकर के मिल जाएंगा अगर जो आफ अब ही तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए और लाइक कर दें विडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक सेयर कर दें ताकि किसी दूसरे का भी मदद आपके माधियम से और मेरे माधियम से हो सके है ना कि टेंक यू फूर वाचिंग